Welcome you friend. In this video we are going to discuss about various disease of papaya such as foot rot, leaf curl and mosaic. ये दोनों डिजीज़ वायरस से होती है और ये पिथियम जो एक फंगस है उससे होता है। So let's get started. Foot rot. The disease is caused by Pythium aphanidermatum. ये जो डिजीज़ है उसका सिम्टम कॉलर रीजन से स्टार्ट होता है, इसीलिए इसे फुट रॉट कहते हैं। Coming to symptom, in nursery the plant show damping off, but in adult symptom start as water soaked patches at collar region. यहाँ से these patches enlarge rapidly and girdle the stem, which cause rotting of the tissue, which turn dark brown to black. Affected plant cannot stand in strong wind and topple down. If the disease attack is mild, only one side of the stem rots and the plant remain stunted. If the fruit is formed, they become shriveled and malformed. Gradually the plant dies. ये जो कॉलर रीजन है यहाँ से सिम्टम स्टार्ट होता है। पहले वाटर सोक्ड लीजन बनते हैं, उसके बाद वो ब्राउन कलर का हो जाता है। ये स्टेम के चारों ओर आते हैं, जिसके कारण से ये वाला पोर्शन कमज़ोर हो जाता है और स्ट्रॉन्ग विंड आने से ये पौधा ऐसे गिर जाता है। जब डिजीज़ की सीवियरिटी कम होती है तो जो स्टेम का एक ही साइड अफेक्ट होता है और जो फ्रूट्स होते हैं वो मुरझा जाते हैं और उनका शेप बिगड़ जाता है। धीरे-धीरे वो Plant मर जाता है। कमिंग टू इटियोलॉजी, जो पिथियम है वो लोअर फंगस है जो सब डिवीजन मेस्टिगोमाइकोटिना को बिलोंग करता है, इसीलिए इसके जो माइसीलियम होते हैं वो ब्रांच्ड, हायालाइन और सिनोसिटिक होते हैं, मतलब उसमें सेप्टेशन प्रेजेंट नहीं होता है। जो स्पोरेंजियोफोर है वो सिंपल होता है और माइसीलियम के जैसा दिखाई देता है। ये जो दिख रहा है ये है स्पोरेंजियोफोर और ये माइसीलियम। तो माइसीलियम और स्पोरेंजियोफोर में कोई डिफरेंस नहीं दिखाई देता। एक स्पोरेंजियोफोर में एक स्पोरेंजिया बनता है और स्पोरेंजिया के अंदर जूस स्पोर्स बनते हैं।
इसमें ऊस्पोर भी बनता है। ऊस्पोर क्या है? एक सेक्सुअल स्पोर है। इसके बनने के लिए मियोसिस की ज़रूरत होती है। ये स्फेरिकल होता है और डबल वॉल्ड होता है। ये जैसे पिक्चर में दिख रहा है स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया में जर्मिनेशन होता है, फिर वेसिकल बनता है। वेसिकल के अंदर जूस पोर बनते हैं। जब ये वेसिकल फट जाता है तो जूस पोर बाहर आते हैं और ये जो जूस पोर हैं वो जर्मिनेट होके इन्फेक्शन करते हैं। कमिंग टू डिजीज साइकिल, जो पैथोजन है वो ऊस्पोर और क्लेमाडोस्पोर के फॉर्म में Soil में या क्रॉप डेब्रिस में सर्वाइव करते रहता है। नेक्स्ट सीजन में जब पपाया Plant लगाया जाता है तो उसमें ये इन्फेक्शन करते हैं, तो ये डायरेक्ट पेनेट्रेशन होता है। इसका मतलब ये है कि जैसे ये स्टेम है, यहाँ पे फंगस का माइसीलियम है, तो ये पहले एंजाइम सिक्रीट करते हैं, ऐसा एंजाइम जो कि पौधे के सेल वाल को तोड़ता है। उसके बाद ये फंगस उस टूटे हुए वाल से पौधे में इंटर करता है, सिम्टम डेवलप होता है। ये जो फंगस है वो स्पोरेंजिया भी बनाता है। स्पोरेंजिया से जूस पोर बाहर आते हैं। उसके बाद ये जो जूस पोर है वो विंड से, रेन से और irrigation वाटर से एक पौधे से दूसरे पौधे में मूव होते हैं। Coming to epidemiology, it require more than 90% of relative humidity, 28 to 32 degree centigrade temperature, 100% rainy days and high dose of nitrogenous fertilizer. Coming to management, हमें हमेशा integrated disease management practices adopt करना चाहिए, जैसे crop rotation with non host, sanitation of the orchard, avoid water logging condition, summer deep ploughing, seed treatment with thiram और captan, soil drenching with metalaxyl, soil solarization of nursery and application of trichoderma. ये जो मेटालेक्सिल है ये लोअर फंगस के लिए स्पेसिफिक होता है, जैसे कि Pythium, Phytophthora and downy mildew fungus.
To download PDF files, please scan this QR code. Download link is also available in description of video.
Coming to leaf curl, ये जो सिम्टम दिख रहे हैं ये लीफ कर्ल का है। इसमें लीफ में कर्लिंग हो जाती है और ये पपाया लीफ कर्ल वायरस के द्वारा होता है। कमिंग टू सिम्टम, ये जो पिक्चर में दिख रहा है ये है leaf curl, curling, crinkling and distortion of leaf. जो लीफ है वो मुड़ जाते हैं, इसका जो लीफ लेमिना है उसका सरफेस अनइवन हो जाता है और जो पत्तियों का शेप है वो बिगड़ जाता है। Reduction in the size of leaf lamina, ये जो लीफ लेमिना है उसका जो साइज है वो कम हो जाता है। Rolling of leaf margin inward and downward, thickening of veins. यहाँ जो लीफ में विन्स होते हैं जिनका काम वाटर, न्यूट्रिएंट, फूड मटेरियल का ट्रांसपोर्ट करना होता है, वो थिक हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं। Leaves become leathery, brittle and distorted. जो लीफ का थिकनेस है, मोटाई है, वो थोड़ा बढ़ जाता है और ब्रिटल हो जाता है, मतलब इसको तोड़ने से ये इजीली टूट जाते हैं। Plant stunted, affected plant does not produce flowers and fruit. जो Plant है, अब इतना सब कुछ हो चुका है तो जो Plant है वो बौना रह जाता है और ये कोई फ्लावर या फ्रूट प्रोड्यूस नहीं करता है। Coming to aetiology, papaya leaf curl virus, इसमें जो जीनोम है वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है और सर्कुलर होता है। तो ये जो दिख रहा है पिक्चर में ये सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए है और इसका जो कैप्सिड है वो जेमिनेट पार्टिकल होता है। दो स्फेरिकल पार्टिकल आपस में जुड़े हुए होते हैं। इनका साइज होता है thirty into eighteen nanometre. Transmission, इसका जो ट्रांसमिशन होता है वो बेमेसिया टेबेसी जो एक वाइट फ्लाई है उसके द्वारा होता है। Coming to disease cycle, virus survive in collateral host, perennial and weed host. जैसे ये है, इसमें अभी वायरस सर्वाइव कर रहा है। अगले सीजन में जब पपाया Plant लगाया जाएगा फिर क्या होगा, जो आसपास के वाइट फ्लाई हैं वो इस इन्फेक्टेड Plant को फीड करेंगे और वायरुलीफेरस बन जाएंगे। मतलब ये जो वायरस है Plant से निकल के इंसेक्ट में चले जाएगा। अब ये इंसेक्ट किसी दूसरे Plant को फीड करेगा और वायरस को ट्रांसमिट करेगा। वायरस उस Plant के अंदर मल्टीप्लाई होगा, सिम्टम डेवलप होगा। अब क्या होगा, जो दूसरे हेल्दी वाइट फ्लाई हैं आसपास वो उस इन्फेक्टेड Plant को फीड करेंगे और ये जो वायरस है Plant से इंसेक्ट में चले जाता है। फिर से ये इंसेक्ट दूसरे प्लांट्स में जाएंगे। इस प्रकार से ये जो वायरस है पूरे ऑर्चर्ड में फैल जाता है। बाद में यह इंसेक्ट दूसरे कोलेट्रल या वीड होस्ट को फीड करेगा और फिर ये सर्वाइव करते रहता है।
Coming to epidemiology, presence of virus, dense planting, high dose of nitrogenous fertilizer, variety susceptible to insect, high relative humidity and cloudy days. Coming to management, we should adopt integrated disease management practice like crop rotation with non-host, raise the nursery in protected area, spray imidacloprid to control the insect, roguing up infected plant as early as possible, use of disease-free planting material, sanitation of the orchard and removal of weed host. Coming to mosaic. Mosaic means होता है अल्टरनेट ग्रीन और अल्टरनेट लाइट ग्रीन या येलो का patches. This is caused by papaya mosaic virus. Symptom: the virus cause leaf mosaic and stunting in papaya. Young seedling shows vein clearing and downward cupping of the leaf. Mottle and mosaic develop after 15 to 20 days of inoculation. So इसमें क्या होता है, मोज़ेक डेवलप होते हैं। The leaves are reduced in size and also shows blister like patches of dark green and yellow green. So इस डिजीज़ में क्या होता है, मोज़ेक डेवलप होता है, ग्रीन फिर येलो फिर येलो फिर इधर ग्रीन ऐसे, और जो लीफ लेमिना का साइज़ है वो कम हो जाता है। ओवरऑल जो Plant का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो रुक जाता है। कमिंग टू इटियोलॉजी, ये जो पपाया मोज़ेक वायरस है उसका जीनोम सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है और उसका साइज़ होता है 6.6 केबी, मतलब इसमें 6600 बेस होते हैं nitrogen के। इसका जो कैप्सिड होता है वो रॉड शेप का होता है, जिसका साइज़ होता है 12 इंटू फाइव एट्टी नैनोमीटर। इसका जो ट्रांसमिशन होता है वो कॉन्टैक्ट से होता है, जिसे मैकेनिकल ट्रांसमिशन कहते हैं। इसके लिए कोई इंसेक्ट वेक्टर नहीं है और ना ही ये सीड से ट्रांसमिट होता है। Coming to disease cycle, virus कहाँ सर्वाइव करता है? कोलेट्रल, पेरिनियल और वीड होस्ट में। ये जैसे इस Plant में अगर वायरस सर्वाइव कर रहा है, अगले सीज़न में नए पपाया के प्लांट्स लगाए जाएंगे, ये लगा दिए। अब क्या होगा, इंटरकल्चर ऑपरेशन के टाइम जो टूल्स यूज़ होते हैं पहले वो इसके कांटेक्ट में आएगा, अगर वायरस इसमें अभी भी चिपका हुआ है और ये टूल हेल्दी Plant को अगर टच करेगा तो जो वायरस है वो हेल्दी Plant में चले जाता है, वहाँ ये मल्टीप्लाई होता है, सिम्टम डेवलप होता है और फिर से इंटरकल्चर ऑपरेशन वाले जो टूल्स हैं उसके द्वारा फिर से वो एक पपाया Plant से दूसरे पपाया Plant में चले जाता है। तो इस प्रकार से इसका सेकेंडरी स्प्रेड होता है। Coming to epidemiology, dense planting, presence of virus and planting of new plant in old orchard. Coming to management, like use of disease free planting material, sanitation of the orchard, removal of weed, raise the nursery in protected areas, roguing of infected plant, sterilization of farm tools before each use, crop rotation with non-host. इस वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।
Please like and share the video and subscribe to my channel. To watch other videos click the link.